महाराश्चु से सामने आ रही है क्योंकि उद्धव ठाकरे 15 जून को अयोध्या जा सकते हैं ये खबर सामने आ रही है अयोध्या जाएंगे उद्धव ठाकरे और 15 जून वो तारीख बताई जा रही है जब अयोध्या पहुचने वाले हैं उद्धव ठाकरे यह अनुमान लगाए जा रहा है आपको बता दू कि इसलिए हम लिख रहे हैं कि 15 जुन को अयोध्या जा सकते हैं उध्धव ठाकरे अठारा शिवसेना सांसदों के साथ अयोध्या जाने का उनका प्लान है और सभी सांसदों के साथ राम लला के दर्शन भी कर सकते हैं उध्धव ठाकरे तो ये देखिए बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं कि उद्धव ठाकरे अपने 18 सांसदों के साथ शिवसेना के सांसदों के साथ अयोध्या जाएंगे ऐसी खबर आ रही है 15 जून को जा सकते हैं और रामलला की दर्शन भी करेंगे इंदर्जीत हमारे साथ जुड़ गया है इंदर्जीत क्या खबर मिल रहे हैं जी बिल्कुल आपके दर्शन करने जा सकते हैं और यह जो डेट है वो पंद्र जून की बताई जा रही है और एक तरह से एक संदेश देने की पोसिस की जाएगी कि इंदर्जीत आपकी आवाज सीख से नहीं आ रही है इसलिए मैं समझ नहीं पारी आप क्या कहना चाह रहे हैं लेकिन देखिए एक बड़ी खबर यह जरूर है क्योंकि उद्धव ठाकरे 15 जून को अपने 18 सांसदों के साथ आयोध्या जाना चाहते हैं और वहां जाकर वो स दर्शन से पहले तक कुछ समय पहले तक आपने देखा था नाराजगी जाहिर कर रही थी बीजेपी से वो तरह तरह के तंज कस रही थी बहुत सारे इशूज उठा रही थी लेकिन अब जबकि लोग सभाचुनाव में इतनी अच्छी जीत बीजेपी को मिली है उसके बाद संदेश देने की कोशिश होगी और इसी कड़ी में अपने 18 सांसदों के साथ तुद्धव ठाकरे जा सकते हैं अयोध्या 15 जून को और रामलला की दर्शन भी वहाँ पर जाकर कर सकते हैं बताने के लिए बीजेपी को कि हम भले ही आपके साथ जरूर हैं आप भले ही बहुत अच्छी मजॉरिटी से जरूर जीते हैं लेकिन शिर्फ सेना का राग राम म सकते हैं लेकिन आपके जरूर आपके साथ शवार से जरूर आपके से उरूर जो